आट इस वीडियो आट र्रक्टि रेक्ट रेस्ट अबाउट आप इस नियुज करते हैं आएप इसको यह पर बना देता हैं अगर आप यहां पर यूजर बनाते हैं कुछ भी आपने डिलीट कर दिया स्पोस्ट आप ने डिलीट करते हैं तो भाई यह गया मुझे नहीं मिलेगा ठीक है तो अब इसको प्रिएंट करने के लिए क्या करना होगा भही हम यह पर द्रेक्टरी- nunam होगा हम server manager में जाएंगे वही हम system center के अंदर जाएंगे तो यहां पे जब हम अपना domain select करेंगे तो हमें last यहां पे option मिलेगा this is enabled recycle bean ठीक है अब इस पे क्लिक करते हैं यह देखें मैसेज देखें यहां पे are you sure you want to perform this action once recycle bean has been enabled it cannot be disabled तो भाई यह interview में भी आ सकता है और अगर आप कोई test देते हैं तो वहां पे भी question आ सकता है तो इसको जुरूर रियाद रखेगा कि once recycle bean has been enabled it cannot be disabled तो कोई दिक्कत निया जी okay कर देते हैं और it will take some time भाई अगर अभी तो मेरा एक ही domain कोई दिक्कत नहीं है और अगर आज से आपके multiple domains रहते हैं तो वहां पे थोड़ा सा time ले ले लेता है ठीक है तो बारा open करते हैं क्योंकि यह थोड़ा सा time लेगा इसको अनेबल होने में ठीक है यह देखिए अब जैसे हमने अनेबल किया यह हमारा point disable होगा और यहां पे new folder हमारा add हुआ होगा एक फटा फट क्योंकि यह जल्दी बन जाएगा testing अब्जेक्ट मतलब कुछ भी भाई ठीक है यहां पर हम अब्जेक्ट की बात करते हैं दोनों चीजों के लिए हमारे object जो है group भी हो सकता है हमारा user भी हो सकता है हमारा computer भी हो सकता है हमारा ओ यू भी हो सकता है ठीक है तो मैं testing group जो है delete कर देता हूं delete yes अब देखते हैं यह मिलता है कि नहीं मिलता है ठीक है delete object हम access करेंगे और इसको refresh करेंगे yes it is available ठीक है यह हमें मिल गया यहां सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो भाई लोग लाइक किये भी ना मच जाना ठीक है और अगर आपने subscribe नहीं किया मेरे चैनल पर न्यूँ है तो subscribe जुरूर दबाना क्योंकि तुम्हारा भाई अच्छे अच्छे content अप्लोड करेंगा वह जल्दी इस training को complete करूँगा और आपको नई अच्छे अच्छे वीडियो बाई भाई आप